24 तारीख को जिला परिषद का चुनाव होना है। ऐसे में बहुत सारे प्रत्याशी मैदान में है और खास करके भाग संख्या चौदह है, ये काफ़ी हॉट सीट बन चुका है और यहाँ पे चार प्रत्याशी मुख्य रूप से जो मैदान में है, किसी न किसी पार्टी का भ्रष्ट उन्हें प्राप्त है या वैसे प्रत्याशी हैं जो पिछला विधानसभा भी चुनाव लड़ चुके हैं। ऐसे में ये काफ़ी दिलचस्प हो चुका है ये सीट और सभी की निगाहें इसी सीट पे है जहाँ सहीम खान चुनाव लड़ रहे हैं। पहले इससे पहले भी जिला परिषद भाग संख्या चौदह से वो जिला परिषद के सदस्य यहाँ से रह चुके हैं और फिर दोबारा चुनाव मैदान में हैं। पिछले कई चुनाव इन्होंने विधानसभा का चुनाव भी लड़ा है और वहीं संजय यादव इस चुनाव मैदान में हैं, जिनको कहीं ना कहीं से बैक से निशिकांत दुबे का भरोसा प्राप्त है। और वहीं आप चले तो पिंकी शबाना खातून पिंकी चुनाव लड़ रही हैं, जो फुरकान अंसारी की पुत्री हैं। इस वजह से भी लोग इसको दूसरे मायने में देख रहे हैं। और वहीं फारूक अंसारी जो अभी वर्तमान में जिला परिषद के सदस्य यहाँ से हैं और कहीं ना कहीं उनको मंत्री का सपोर्ट है, ऐसा लोगों का मानना है। अब इसी वजह से ये सीट काफ़ी दिलचस्प हो चुकी है। क्षेत्र भ्रमण के दौरान मैंने कई प्रत्याशियों से बातचीत की। अभी हमारे साथ सहीम खान जी हैं, इनसे भी बात करेंगे। सहीम खान जी, आप इस बार फिर चुनाव मैदान में और ऐसे में क्या लगता है कि क्या आपको जनता का कितना समर्थन मिल रहा है इस चुनाव में?
ये चुनाव में जनता हमको समर्थन दे रहे हैं, काफ़ी समर्थन दे रहे हैं। और हमने जब चुनाव लड़ने का निर्णय लिए तो लगभग ही भाग संख्या चौदह में लगभग सभी गाँव से, गाँव की जनता से मैंने मशवरा किए। गाँव की जनता ने हमें मशवरा दिया कि आप चुनाव लड़िए, आपके जैसा व्यक्ति का भाग संख्या चौदह में ज़रूरत है। क्योंकि हम विधानसभा चुनाव भी लड़े हैं, हम जिला परिषद सदस्य नहीं बने हैं। हमारी वाइफ 2010 में बनी थी, 15 में हमारी भाभी इस क्षेत्र से लड़ी थी, 200 वोट से हार गई थी और 200 वोट से फारूक जीता था। और आज फिर खुद हम चुनाव मैदान में हैं और हमें काफ़ी समर्थन जनता का मिल रहा है और हमें लगता है कि जनता के सहयोग से, जनता के समर्थन से इस सीट को हम जीतेंगे और भाग संख्या चौदह की जनता जीतेगी।
नहीं, यही कह रहा हूँ कि अनुभव आपको है, चुनाव लड़ने का काफी लंबा अनुभव है आपको। तो पिछला जो चुनाव आपने लड़ा है और इस बार का चुनाव, क्या अंतर दिख रहा है इस चुनाव में?
इस चुनाव, इस बार की चुनाव में बहुत अंतर है।
अगले बार की चुनाव में जो हमको समर्थन मिल रहा था, उससे कहीं दोगुना समर्थन इस बार मिल रहा है। आज के डेट में अगर आप कह सकते हैं तो मैदान में हमारे सिवा कोई नहीं है, पीछ पे हम ही हैं, हमारे पीछे कोई हैं, लेकिन सब खाली मैदान में दौड़ रहे हैं।
नहीं, आप पिछले चुनाव में भी आपने लड़ा था, 200 वोट से जैसा आपका कहना है कि हार गए थे। तो पाँच साल जो कार्यकाल पार हुआ, ऐसे में इस पाँच वर्षों में क्या विकास कहीं दिखता है इस क्षेत्र में? भाग संख्या
इस क्षेत्र में कोई विकास नहीं दिखता है। हम जब हम जब 2010 में हमारी वाइफ जिला परिषद सदस्य बनी थी, उस टाइम सरकार का आदेश आया था कि पूरे अपने अपने क्षेत्र में जितने पंचायत भवन है सभी पंचायत भवन का निर्माण कराया जाए।
क्या क्या कमियाँ दिखती है?
आंगनबाड़ी गाछ के पास चल रहा था, किसी के घर में भाड़े पे चल रहा था, किसी के दरवाजे पे चल रहा था, उसको बनवाया जाए। हम लोगों ने जितने आंगनबाड़ी हमारे क्षेत्र में यूनिट था, सभी आंगनबाड़ी केंद्र को भवन बना के उसमें शिफ्ट किया गया और सभी नौ पंचायत था, नौ पंचायत में पंचायत भवन बनवाने का काम किया। साथ ही साथ दो तीन जगह पीसीसी सड़क का निर्माण किया, कालीकरण सड़क का निर्माण किया गया और चापाकल लगाया गया। आज की सात साल का अरसा जो गुजरा, 2015 से आज 22 चल रहा है, सात साल के दरमियान में कहीं हमको एक ईंट नहीं दिख रहा है। भाग संख्या चौदह में कहीं एक ईंट रखा है या एक गिट्टी रखा है या कोई विकास का काम हुआ है। आप घूम रहे हैं, सर्वे कर रहे हैं, आप घूम रहे हैं, सर्वे कर रहे हैं।
मैं वही वही मैं वही कहना चाह रहा हूँ कि जहाँ जहाँ हम लोग जा भाग संख्या चौदह में जा रहे हैं, सड़कें की हालत बहुत बुरी है।
इस क्षेत्र में जिस जिस दिशा से आप जाइएगा, अगर आप सुगापरी हॉल से जाइएगा तो वो सड़क खराब है, अगर आप चोंगाखर से जाइएगा तो वो सड़क खराब है, अगर आप फुलची तरफ से आइएगा तो वो सड़क खराब है, अगर आप उदयपुरा आइएगा तो वो सड़क खराब है, अगर आप नवाहार आते हैं गोंडली टाण होते हुए तो वो सड़क खराब है, यानी यहाँ से फिर पथरिया जाइएगा तो वो सड़क खराब है, नारायणपुर से बलपहरी जाइएगा तो वो सड़क खराब है, आपको फौजी मोड़ से जो आमाटीला सिंह हो जाता है वो सड़क खराब है, यानी टोटल सड़कें जर्जर खराब है। आज के डेट में जो घटना दुर्घटना होता है सड़क के चलते, सड़क खराब के चलते मोटरसाइकिल चलते चलते उलट जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है।
कौन है जिम्मे ये कौन है जिम्मेवार इसके लिए?
ये जिम्मेवार फारूक अंसारी है जो इस क्षेत्र का नेतृत्व कर रहा है और पाँच साल के जगह सात साल उनको मौका मिला।
जब हमने फारूक से बात की तो उनका कहना था कि पिछला जो बीता इससे पहले मेरे कार्यकाल से पहले का पाँच वर्ष, उसमें विकास नहीं हुआ और हमने तो आया तो कोविड रहा, ये रहा और कुछ विकास मैं कर पाया। अब मैं मानता हूँ कि कुछ विकास नहीं कर पाया, लेकिन जो स्थिति है वो पहले की है।
पहले की हम तो बता दिए, हमने पंचायत भवन बनवाने का काम किया। हर पंचायत में सुगापरी टू में पंचायत भवन बनवाए, उदयपुरा में बनवाए, जाबागुड़ी में बनवाए, पत्थर फुलची में, पत्थलजोर में बनवाए, आपको बूढ़े में बनवाए, धमनी में बनवाए, घंगरजोरी में बनवाए, सब जगह जो हमारा क्षेत्र था सभी जगह पे चापाकल पंचायत भवन बनवाने का काम किया। और जो पंचायत भवन हमने बनवाने का काम किया है वो अभी का मुखिया जो 2015 से जो जीता है उस पंचायत भवन को रंग रोगन भी नहीं किया है।
अच्छा, फिर से अगर जनता आप पर विश्वास करे, आपको अपना मत दे, तो क्या आप जनता के उम्मीदों पे कैसे खरे उतरेंगे?
हम जनता के उम्मीद उम्मीद पे सौ प्रतिशत खरे उतरेंगे और हम चुनाव हार के भी जनता के बीच में है, जनता के साथ है और जनता जब आवाज़ देती है तो हम उनके साथ खड़ा रहते हैं, चाहे वो दुर्घटना हो दुर्घटना हो, दुख तकलीफ़ हो, थाना पुलिस हो, सीओ बीडीओ हो, जहाँ भी हो, जो भी हो, हमको याद करता है, हम जनता के साथ, जनता का काम के लिए लगे रहते हैं।
अच्छा, अंतिम सवाल कि क्या लगता है इस चुनाव में आप अपना प्रतिद्वंदी किसे मान रहे हैं, किससे आपकी टक्कर दिख रही है?
इस चुनाव में हम तो प्रतिद्वंदी किसी को नहीं मान रहे हैं, हम पिच पे हम सबसे आगे हैं, लेकिन हमसे पीछे अगर कोई है तो वो संजय यादव है।
चलिए, तो साफ साफ सहीम खान जी का कहना है कि विकास सही मानों में विकास की किरणें गांव तक नहीं पहुंचाती। गांव में बहुत सारी समस्याएं हैं, सड़कें की हालत बहुत बदतर है और पिछला बीता हुआ पाँच वर्ष जो बीता है, लोग तरस गए हैं अच्छे सड़कों पर चलने के लिए, बिजली के लिए, पानी के लिए। ऐसी स्थिति में आने वाला जो 24 तारीख को जो चुनाव हो रहा है, वो विकास का मुद्दा ही प्रत्याशी के भविष्य, प्रत्याशी के किस्मत का फैसला करेगा। और साफ साफ ये कहना है कि वैसे प्रत्याशी को ही लोग अपना मत देंगे जो इस क्षेत्र का समुचित विकास कर पाएगा। मैं अपने सहयोगी रामचंद्र झा के साथ Prince Ahmad, news line Madhupur.